नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई lt commission की जो परीक्षा 20 दिसंबर को हुई थी उसके आंसर की के बारे में। जो ऑफिशियल आंसर की है दोस्तों वो आ गई है, provisional answer की। और इस वाली वीडियो में हम डिस्कस ये कर रहे हैं कि जो गलत प्रश्न बताए गए हैं आयोग के द्वारा, उनको हम किस तरीके से उसके ऊपर क्लेम कर सकते हैं, आपत्ति कैसे दर्ज कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये भी दिक्कत आती है कि किस तरीके से एप्लीकेशन लिखनी है और किस तरीके से आप जो अपने जो आंसर्स हैं उनको क्लेम कर सकते हैं। और ये भी बड़ा सवाल रहता है कि आप जब क्लेम करने जाते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं कि कौन सी बुक ऑथेंटिक है और किस बुक का जो रेफरेंस आप दे रहे हैं वो मान्य होगा या नहीं होगा। ये चीज़ें भी ध्यान देने वाली होती हैं। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट ये डिस्कस करेंगे कि दो तीन प्रश्न ऐसे थे ऑफिशियल आंसर की में जिन पर क्लेम किया जा सकता है और जो आयोग के द्वारा गलत बताए गए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और देखते हैं कि कौन-कौन से वो प्रश्न हैं जो गलत बताए गए थे। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं, देखिए जो आंसर की आई है उसमें साफ ऊपर लिखा गया है कि निम्न दर्शाई गई जो अस्थायी उत्तर कुंजी है, हालाँकि इसके नीचे जो उत्तर कुंजी थी वो थी, वो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा इसको काट के रख दिया है क्योंकि आपके पास सबके पास अलग-अलग सीरीज़ की बुकलेट होगी तो उसमें आपने अपनी अपनी आंसर की शायद अभी तक चेक कर ली होगी। अगर नहीं किया दोस्तों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, हम आपके लिए इसकी पीडीएफ भी उपलब्ध करवा के दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये कहते हैं कि जो अस्थायी उत्तर कुंजी है वो दिनांक 20/12/2020 को आयोजित लैंग्वेज टीचर पोस्ट कोड 814 की छंटनी परीक्षा से संबंधित है। यदि अभ्यर्थियों को उत्तर कुंजी के संदर्भ में कोई आपत्ति हो तो वे लिखित साक्ष्यों या जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है देखिए उसके साथ आयोग कार्यालय में व्यक्तिगत तौर पर अथवा डाक द्वारा अपनी आपत्तियाँ प्रेषित कर सकते हैं। तो देखिए दो तरीके उन्होंने बोला है कि आप क्या कर सकते हैं, या तो खुद जा सकते हैं या फिर डाक के माध्यम से आप आपत्तियाँ प्रेषित कर सकते हैं। आयोग के निर्णय के अनुसार ईमेल द्वारा प्रेषित आपत्तियाँ स्वीकार नहीं होंगी। तो देखिए यहाँ पर स्पष्ट ये किया गया है कि ईमेल के द्वारा जो आप आपत्तियाँ भेजेंगे वो मान्य नहीं होंगी। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको खुद जाना पड़ेगा या फिर डाक द्वारा भेजनी पड़ेगी। क्लियर है। नेक्स्ट ये कहते हैं देखिए कि आयोग कार्यालय में दिनांक 28/12/2020 साय पाँच बजे तक प्राप्त आपत्तियाँ ही विचारणीय होगी। तो डेट भी इन्होंने निर्धारित कर दी है कि 28 दिसंबर 2020 शाम पाँच बजे तक ही आप आपत्तियाँ दर्ज कर सकते हैं। तो कई सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि सर हम 28 को पाँच बजे करेंगे तो वो मान्य होगी। देखिए चार बजकर उनसठ मिनट तक अगर आप कर देते हैं तो आपकी जो वो मान्य हो जाएगी। हाँ, अगर आप उसके बाद करते हैं तब वो मान्य नहीं है। 28 तारीख को भी आप कर सकते हैं, पर मैं ये कहता कह रहा हूँ कि 28 तारीख का वेट मत कीजिए क्योंकि उससे पहले भी आपके पास बहुत सारे दिन हैं और जो जो प्रश्न गलत थे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट ये कहते हैं कि आपत्तियाँ दर्ज करते समय अभ्यर्थी पदनाम, पद कोड, अनुक्रमांक, अपनी प्रश्न पुस्तिका जो क्वेश्चन बुकलेट है उसकी सीरीज व प्रश्न संख्या अवश्य इंगित करें। तो ये चीज़ें इन्होंने बोला है कि मेंशन आपने ज़रूर करनी है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि किस तरीके से आप जो है एप्लीकेशन लिख के आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। ये मैं आपको एप्लीकेशन के ज़रिए ही बताता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने एप्लीकेशन लिख के रख दी है कि आपने जो फॉर्मेट है वो इसका इस तरीके से ही रखना है, जो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। अगर आपको देखने में दिक्कत हो रही हो तब भी दिक्कत नहीं रहेगी आपको, क्योंकि आपने आवाज़ को सुनना ही है। तो यहाँ पर देखिए, to the controller of examination H P S S C Hamirpur near Pakbarho district Hamirpur H P एक सात सात शून्य शून्य एक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, subject application regarding objection of answer key for the post of language teacher commission post code eight fourteen D series. तो यहाँ पर आपने अपनी अपनी सीरीज मेंशन कर देनी है। Held on twenty December in morning session. Next ये लिखते हैं कि respected sir, with due respect I want to say that I have the objection of following answer key as show by you in provisional answer key for the post code eight fourteen D series. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपने कॉलम बना लेने हैं। जो जो प्रश्न मुझे लगा कि वो गलत बताए गए हैं आंसर की के द्वारा, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। आपने यही फॉर्मेट रखना है। यहाँ पर मैंने रफ में लिख दिया था, तो हो सकता है हैंड राइटिंग आपको पसंद ना आए, इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। आपने इसको सुंदर शब्दों में लिख के दे देना है। तो देखिए ये सात कॉलम टोटल बनेंगे, है ना। तो पहले आपने सीरियल नंबर लिख देना है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर, फिर आंसर अकॉर्डिंग टू की, जो की के द्वारा आंसर दिया गया है उसको लिखना है। फिर उसके बाद जो राइट आंसर है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो आपने आपको जो मिला है क्वेश्चन का उत्तर, वो आपने लिख देना है कि इसका उत्तर ये था। आगे है देखिए बुक का नाम, कि जिस पुस्तक से आपने वो रेफरेंस लिया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद उस बुक का I S B N number, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि बुक के पहले या दूसरे पेज में ही आपको I S B N number मिल जाएगा। और रेफरेंस के लिए जो बुक I S B N जिस बुक में नंबर होगा वही बुक मान्य होगी। इसके अलावा जो दूसरी गाइड बुक होती है उसमें भी अगर I S B N number है तब आप जो है आपत्ति दर्ज कर सकते हैं, अदरवाइज़ I S B N के बिना आप जो है इसका आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते। और लास्ट में आपने क्या करना है कि उसका पेज नंबर डाल देना है। और ये सारी चीज़ें होगी। तो यहाँ पर देखिए lt commission की जो परीक्षा में जो जो प्रश्न गलत थे मेरे अनुसार वो मैंने रख दिए हैं। देखिए प्रश्न संख्या 72 थी जिसमें ये पूछा गया था कि ये नए ज़माने की मुकरियाँ किसकी है। तो अगर हम आंसर की में देखें तो उसको सी विकल्प जो है सही ठहराया गया था, जो कि क्या था, प्रताप नारायण मिश्र था। जबकि उत्तर उसका क्या था, वो था भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र डी विकल्प में था, तो इसलिए वो मैंने यहाँ पर देखिए right answer according to key रख दिया है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सॉरी।
उसका उत्तर क्या था? डी था, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो मुझे उसका साक्ष्य कहाँ पर मिला? देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास जो डॉक्टर नगेंद्र द्वारा संपादित पुस्तक है, उस पुस्तक में। तो मैंने नाम लिख दिया, देखिए हिंदी साहित्य का इतिहास पुस्तक का नाम आपने पूरा लिखना है इसको, बिल्कुल नीट एंड क्लीन, चाहे थोड़ा खुला ही करके इसको लिखना है, ठीक है। आगे है देखिए उसका जो I S B N number है, अगर आपको नहीं मालूम है तो आप ये वाला भी लिख सकते हैं, eight one seven one nine eight, उसके बाद आपने फिर से डैश देना है zero three six dash eight, ठीक है, हाइफन छोटा सा मतलब। ये जो है ये I S B N number है और पेज नंबर 445 में आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। ये तो हो गई प्रश्न संख्या 72 की बात। अगर हम उसके बाद जो दूसरा प्रश्न है देखिए वो सिक्सटी एट्थ प्रश्न था, इसमें ये पूछा गया था कि बिहार, बिहारी का जन्म कब हुआ था। तो इनको भी आपने सीक्वेंस वाइज में रख देना है, पहले आप 68 रखिए फिर 72 रखिए, मैंने ये जल्दी जल्दी रैंडमली कर लिया था, ठीक है। 68 में देखिए उन्होंने सोलह उसका जन्म बताया था। तो इसमें आपने क्या करना है कि इसमें कोई भी आंसर सही नहीं था, इसलिए मैंने आगे खाली रख दिया है, क्योंकि जो बिहारी का जन्म था देखिए वो कब था, वो था पंद्रह सौ पंचानवे में और विकल्प में कहीं भी नहीं था, ठीक है। तो इसलिए अपने आप में ये प्रश्न गलत हो जाएगा, क्लियर है। और यहाँ पर इसका साक्ष्य भी कहाँ पर मिलेगा, हिंदी साहित्य का इतिहास डॉक्टर नगेंद्र की पुस्तक है, उसी में आपको पृष्ठ संख्या 343 देखनी है और इसका जो I S B N number है वो मैंने आपको पहले भी बता दिया है। तो ये तो होगी दो प्रश्नों की बात जिनको आप क्लेम कर सकते थे। तीसरा जो प्रश्न था देखिए ये था प्रश्न संख्या 155, ये डी सीरीज का ही मैं बता रहा हूँ आपको। 155वें प्रश्न में देखिए क्या था, उसमें प्रश्न पूछा गया था कि N C E R T की स्थापना कब हुई थी, तो वो हुई थी 1961 में। हालांकि उसका कोई बुक के जरिए मुझे साक्ष्य अभी फिलहाल नहीं मिल रहा है, जैसे ही मिलेगा मैं आपको वो भी कमेंट सेक्शन में जाके बता दूंगा। तो इस तरीके से आपने क्या करना है कि सात कॉलम बनाने हैं और अलग-अलग तरीके से उनको, अ, किसी में आपने क्या लिखना है बुक का नाम, किसी में पेज नंबर और I S B N number, फिर जो क्वेश्चन दिया हुआ है। तो यही फॉर्मेट रहेगा आपको। और लास्ट में आपने क्या करना है, अपना नाम, नाम नहीं लिखना है, सिंपली जैसे मान लीजिए आपका नाम साहिल है तो साहिल शर्मा, साहिल वर्मा कुछ भी लिख दो। उसके बाद अपना रोल नंबर, फिर पोस्ट कोड जो 814 है, उसके बाद सीरीज़ आपकी जो भी है वो मेंशन कर देनी है। और आखिर में आपने जब जिस दिन आप भेजेंगे उसकी जो है तारीख आपने डाल देनी है। तो ये सारा प्रोसेस है, इस तरीके से आप एप्लीकेशन लिखेंगे आयोग के लिए तो निश्चित तौर पर जो आपका आंसर है वो सही ठहराया जाएगा। और यही प्रूफ है और ये ऑथेंटिक प्रूफ मैं आपको बता रहा हूँ, डॉक्टर नगेंद्र हिंदी साहित्य का इतिहास। और एन सी ई आर टी के लिए आप कोई भी बुक देख लीजिए जिसका I S B N number आपके पास है, आप निश्चिंत होकर उसका क्लेम कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और हाँ, अगर आपका परीक्षा बहुत ऐसा लग रहा है आपको कि हो जाएगी क्लियर और होने की संभावना है तो आप 101% क्लेम कीजिए, क्योंकि ये ज़िंदगी का सवाल है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।